गुड मॉर्णिंग कैसे हैं आप सब मैं रेनो इबर फिर से वेलकम करती हूं आपका मेरे चैनल में और आज का टोपिक लेकर आई हूं मैं बच्चों से रिलेटिड जितने भी पैरेंट्स हैं उनकी एक ही दिक्कत होती है कि बच्चा अर्गुनेंट करता है बच्चा सुनता है तो भी आपको यह चीज एक बार सोचना समझना मैं फोर्स नहीं करनी हूं आप इस चीज के बारे में सोचना कि फ्यूचर में आपको भी वह सब फेश करने को मिल सकता है जो कि पड़ोस में आपने सुना होगा कि इनका बच्चा बिल्कुल भी नहीं सुनगा उसके नहीं मिल रहा है उस चीज के जिद कर रहा है तो इन सब कोई भी एक्स वाइट जहेड कोई भी जिद उठा के देख लीजिए बच्चा पैरेंट्स की बिल्कुल नहीं सुन रहा है ऐसा अपने माहुल अपने मोहले में आसपरोस में अपने रिस्तेदारियों में देखा अपने कभी सोचा कभी कोशिश की की कियो हो रहा है मैंने की आप बात बताइए एक बच्चा जब तीन-चार-पांच साल का होता है वह हमारे साथ अपनी हर बाद Îचश करता है स्कुल से आता है जैसे बच्चा स्कूल जाना striving करता है तब से ले करके दस-वारा साल का होता है तब तक वो अपनी हर बात हमारे साथ से एर करता है हमारे पीछे-पीछे होता है और हम उससे दूर भागने की कोशिश करता है उसको डाड़ते हैं कि नहीं अभी नहीं थोड़ देर के बात बताना हम उसके बात नहीं सुनते हैं हम आगे-ागे होते हैं उससे कुछ उससे पूछना चाहते हैं लेकिन वो हमें बताना नहीं चाहता है अपने सोचा है ऐसा क्यों हो रहा है फरस्ट फोल तो मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगी कि जब हम लोग बच्चे थे हमारे जो पैरेंट्स थे वो एक जॉइंट फैमिली में रहते थे अगर कानवसेशन पैरेंट्स और चाहिल के बीच में बहुत अच्छा था लेकिन आजकल क्या और है कि पैरेंट्स जो है वो बच्चे को हर फैसिलिटी जरूर देते हैं हमें फैसिलिटी नहीं मिली थी हमें कुछ भी नहीं मिला था आजकल के बच्चों के हिसाब से लेकिन हम लो और नहीं देपा रहे हैं. तो सबसे में दिकत तो यहीं आ जाती है, जब हम यह 5-14 साल तक जो नहीं उसमें को możemy बच्चे को हम अच्छे से अपने साथ अटेच नहीं कर पाते, तो जैसे ही उसको अटेच्में बिलता है बाहर की दुनिया से, वो उनके साथ इतना अटेच हो जाता है कि वो हमारे साथ अटेच होना ही नहीं चाहता है तो सबसे पहले तो मैं यह कहने चाहूँ कि जितना हो सके आप मा और पापा, मतलब मम्मी और पापा बच्चे के पैरेंट्स जो है वो चाहे दोनों जोग करते हूं फिर भी उनको अपना टाइम जो है कुछ तो इतना टाइम निकालना चाहिए कि वो अपने बच्चे के साथ में टाइम्स पेंट करें उनको पता रहे कि बच्चा क्या कर रहा है मतलब बचपन से ही पांच साल की उमर से ही वो बच्चे के साथ में conversation skills बढ़ाएं, बातचीत करें, हर चीज में उसको answer दें उसको और अगर आप answer नहीं भी देना चाहते हैं, तो भी आप उसको क्या करें, तसली से प्यार से समझाएं, उसका mind divert करें, जिस topic पर आप बात नहीं करना चाहते हैं, तो वहां से उसका mind जो है, उसको divert करने की कोशिस करें, लेकिन उसको डाटे नहीं, second thing क्या आती है, कि जैसे ही बच्चा 14-15 की उमर में आता है, वो अपने खुद की, उसको हम facilities इतनी दे चुके होते हैं, उसको इतनी मतलब उसकी हर बात मान चुके होते हैं उसको इतना प्यार दुलार इतना दे चुके होते हैं, जो उसको एकदम आदी बना देता है, वो प्यार दुलार ममता नहीं होती है, प्यार नहीं होता है, वो उसको facilities होती हैं, वो जो चीज मांगते हैं हम उसको प्रोवाइड करवाते हैं, उसको बिलकुल भी तकलीफ नही होता है लेकिन बाकी जो भी फॉर्मल्टी जो होता है वो हम करते रहते हैं एक अच्छे हाइफाइ स्कूल में डालेंगे अच्छी फीपे करेंगे अच्छे कपड़े दिलाएंगे अच्छे टोई बिगरा दिलाएंगे अच्छा उसको लाइफस्टाइल देंगे लेकिन उसक चीजों की आदी बन जाता है और फिर इन future उनी चीजों की डिमांड करता है और जब वो चीजें उसकी requirement जो है वो बड़ी हो जाती है जैसे 14 की एज में ही बच्चा स्कूटी की बाइक की इनकी जित करने लगता है आके लिए ड्राइव करने की जित करने लगता है तो वो आपका बच्चा बच्चपन से ही आप उसको वो ही चीज दे जिसकी उसको requirement हो जिसकी उसको जरूरत हो ऐसी चीज आप उसको provide ना करवाएं जो उसको facilities की आदत डाल दे ठीक है और second thing अगर आपने ऐसी गलती कर दी है उसको ऐसी आदत आप डाल चुके है और अभी आपका ब बच्चा 14-15 की एज में पर ने आदके डाल दी अब क्या कर सकते हैं तो अब आप यह कर सकते हैं कि आप उसके साथ बहस ना करें वो अभी हर्मोनल चैwing RJs से गुजर रहा हैं लेकिन आप हर्मोनल चूंजस से नहीं गुजर रहे हैं आपको उसको समझना होगा आप उसके सा करें घंटे दो घंटे चार घंटे आप बात नहीं करेंगे उसको आपकी अहमियत का पता चलेगा वो अपने आप आपसे आके अपनी जो भी जिद की उसने उसके बारे में वो आपसे डिसकुश करेगा आपसे बात करेगा आपकी प्रोब्लम सोल होएगी और तीसरी चीज में बताना चाहूंगी कि आप जब भी जब भी आप फ्री हों आप अपने बच्चे के साथ में टाइम स्पेंट करें उसके साथ में जब 14-15 में बच्चा होता है उसके फ्रेंड बने और जितना हो सके उसको ऐसा फिल करवाएं कि आप उसकी किसी भी बात से प्रेशान नहीं है आपको एक अलग तरीके से उसका solution ढूनना है बच्चे को involved उसमें नहीं करना है एकदम प्यार से उसका solution ढूनना है क्योंकि आजकल के बच्चे जो हैं वो हमारे जैसे नहीं है आपने देखा है कि पहले जब हम स्कूलों में होते थे तो counselor नहीं होते थे जब हमारा time था जब हम बच्चे थे तब स्कूलों में counselor नहीं होते थे लेकिन अब स्कूलों में counselor होते हैं तो सोचा अपनी counselor की जरूरत क्यों पड़ी है क्योंकि parents उन्होंने अपनी duty अपना फर्ज निवाना बंद कर दिया है उन्होंने अपनी duty दूसरे तरीके से निवान करें और अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक प्रेस कर देना तो जाते जाते अगर नए आए तो सब्सक्राइब भी करके जाना यह मेरा वीडियो था यहीं तक मैं मिलते हूं आप से अगले किसी टोपिक में तब तक के लिए बाइबाद टेक्या तक को वो जिन